सर इस वक्त विपक्ष आपकी सरकार पर यह आरूप लगा रहा है कि पुलवामा में जो हमला हुआ उसके बाद बाला कोट में जो हैर स्ट्राइक्स हुई उसका बीजेपी इस्तमाल कर रही है चुनाव जीतने के लिए जब पोस्टर देखते हैं तो ग्रूप कैप्टन अभी थी का है हमारी एक पाकिस्तान में और हम में क्या अंतर हुआ एक क्रिटिकल अंतर उसमें तीन चीजे थी पाकिस्तान ने आरंबिक वर्षों में अपने इलेक्शन कमिशन को कॉम्प्रोमाइज कर दिया तो चुनाव फेर महीं होते थे शुरू में अब थोड़ा सुधार कर देती थी जो सरकार चाहती थी कर देती थी लेकिन इन से बड़ा सबसे बड़ा अंतर हम में और पाकिस्तान में यह हुआ हम एक देश थे उन्नीसों से तालेस तक हमारी फॉज प्रोफेशनल है पॉलिटिक्स के एक आम्स लेंथ डिस्टन्स रखती है डोमेस्टिक अफे थी इसलिए उसके फॉज के जेनरल्स चार बार मार्शल लौ एड्मिनिस्टेटर्स बने तो हमारे और उनकी डिमोकरसी के बीच में जो हमारे यहां डिमोकरसी रही और वहां बार बार टंबल करती रही है अंतर है इसलिए हर राजनेतिक कारेकरता को या व्यक्ति को या समा में रहना चाहिए चाहिए वो मेरा समर्थक हो चाहिए मेरा विरोधी हो कि आपको एक दम armed forces को political process से एक distance पे रखना चाहिए और इसी में जो हमारी democracy की एक strength है वो बरकरार रहेगी तो आप कह रहे हैं कि आगे चलके कि यह कोई सरकार नहीं करती है राजनेतिक दल नहीं करते उस तो नेता पॉंच चैमोफला जैकेट पहन के आ गए गप्रे पहन के आ गए रैली में उनको मना किया गया मतलब कोई ना समझी से करें तो उसको बना भी किया जाता है ऐसा नहीं है मेरा सिरफ कहने का यह उद्धिश्य है कि इस विशे को हमें देश की भीत्री राजनीती के साथ नहीं जोड़ना जाए जैसे मैं आपको बता हूं यह बयान आ रहे हैं कि एक ने का फुल्वामा खुद कर वा लिया दूसरे ने का कि फुल्वामा के बाद बाला कोड चुनाव की बज़ा से किया मुझे आप बताईए कोई भी देश का प्रधान मंतरी हो या कोई भी सेना के तीन मुकियां हो इसका फुल्वामा से कोई लिंक नहीं था फुल्वामा से जिनका लिंक था हमारी सिक्यूरिटी कॉर्सिस ने उन्हों को कश्मीर में लिक्विडिट कर दिया को एकाद बचाओगा तो कर देंगे उसको जब मौका मिलेगा आज हमारे देश को इंटेलिजन्स से इंफर्मेशन आती है कि ये कैंप में इतने कोर्से शुरू हो रहे हैं जिसमें हिंदुस्तान को टार्गेट कि जाएगा अगले कुछ महीनों में तो प्राइम मिनिस्टर क्या कहते कि ये आरोप लगेगा कि इसका राजनेती करन हो दाएगा इसलिए भी मत चलो इसको इग्नोर कर दो ये तो देश के साथ खिलवार होती if that intelligence information had been ignored तो जब और इसका फुल्वामा से कोई तालुक नहीं था your intelligence agencies independently gave you that information you got that information any prime minister was duty bound to act and if he didn't act he would be letting down the country now the question is did he have the decisiveness and the broad shoulders to take a difficult decision the prime minister had it and I must say at the time of surgical strikes Sena Prabukhneka कि हम करके दिखाएंगे और air chief ने केवल कहा ही नहीं मतलब जिस प्रकार से execute किया और इसकी तुल्ना आप कीजिए जब अगले दिन Pakistan ने retaliatory action किया वो retaliatory था एक बॉच्ट अपरेशन आपकी air force सारे LOC और international border पर तैयार थी हर air base से आपके fighter aircraft सब्सक्राइब हो गए एक परकार से air wall उन्होंने बना ली अग्रेसिव थे उनको वापिस लॉटना पड़ा और आपका एक pilot ऐसा कि जो वाप उनको गिरा देता है और गिराने के बाद वो वापिस भी आ सकता था फिर भी उस dog fight in the air में लगा रहता है तो इसलिए जो air force ने किया है वो हर हिंदुस्तानी के लिए गर्व होना चाहिए हम विपक्ष में थे 1971 में लेकिन जो हमारी सेना ने किया क्या हम सब को गर्व नहीं है उस पर